Like, share, subscribe and click bell icon button for more tutorials.
Hello friends, आज 3ds Max lighting class 9 में हम आज डिस्कस करेंगे स्टैंडर्ड का Skylight. Skylight लास्ट हमारा ओमनी का क्लास था, तो बाकी क्लास हमारे हो गए हैं। तो आज का लास्ट क्लास है, स्टैंडर्ड का लास्ट क्लास है Skylight का। Skylight ऐसा कुछ ही आपका लाइट होता है। आप ऐसे कुछ कहीं भी क्लिक करोगे Skylight यहाँ सेलेक्ट करने के बाद तो इस तरह का ये डोम जैसा कुछ बनकर ये आ जाता है। तो ये आपका ये Skylight है। एंड then आप यहाँ से एक प्लेन लेते हो, ऐसा कुछ आप पहले प्लेन लेते हो एंड then आप इसकी को स्केल करके थोड़ा सा साइज ज़्यादा कर दो एंड ये आपका लाइट हो गया। ऐसा कुछ डिसेलेक्ट, ये हमने लाइट सेलेक्ट कर दिया। यहाँ से फ्रेम में ले लेता हूँ कि कितने फ्रेम का मेरा रेंडर दिखेगा, ऐसा कुछ है अभी। तो मैंने Skylight सेलेक्ट कर लिया। अभी ये Skylight सेलेक्ट कर रखा हूँ। ये Skylight के बस छोटे से पैरामीटर्स होते हैं, बहुत छोटा सा ये टूल है इसका, और लाइट भी है, सिंपल है, बस फ्लैट लाइट आपको हर जगह ये जो भी आपका एनवायरनमेंट होगा, जैसे आपका ये प्लेन जो प्लेन है इस पर आप देखोगे ग्रीन कलर का प्लेन है, बस हर जगह एक जैसा, कहीं भी हार्ड लाइट या डिम लाइट ये सब, डार्क लाइट ये सब नहीं आ रहा है, डार्क शैडो नहीं है कहीं कुछ, इस तरह का आपको नॉर्मल सा लाइट देता है। अगर आप इसमें कुछ ऐसा कुछ टीपॉट अगर डाल देते हो, यहाँ पे हमने एक टीपॉट डाल दिया। लाइट को मैं यहाँ साइड कर देता हूँ। लाइट को मैं कहीं भी रखूँ वो पूरे सीन में एक जैसा इन इफेक्ट देगा लाइट का। तो ये हमने ऐसा कुछ एक टीपॉट रख दिया, इसको मैं छोटा कर देता हूँ थोड़ा। तो ये हमारा अभी टीपॉट है ऐसा कुछ। अभी आप देखोगे टीपॉट भी पूरा फ्लैट आ रहा है। क्यों? क्योंकि अभी जस्ट मैंने जैसा कि बताया कि आपको पूरे इन्वायरमेंट में हर तरफ से, ऐसा नहीं है। अभी जैसे मैंने ये Skylight को कहीं भी रख दूं, मैं अभी इस जगह पे इस कॉर्नर पे रखूं, ये प्लेन के मैं इस कॉर्नर पे रख दूं, यहाँ पे साइड में, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं ग्रिड को यहाँ से थोड़ा ज़्यादा कर लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। अभी मैं यहाँ इस प्लेन को इस जगह पे रखा हूँ, मैं इसको पूरे एनवायरनमेंट में कहीं भी इधर कोने में कहीं भी डाल दूँ, ये पूरे सीन में इस तरफ से भी उतना ही लाइट आ रहा है, इस तरफ से भी उतना ही, हर तरफ से पूरे सीन में हर तरफ से एक जैसा लाइट आ रहा है। तो उससे क्या हो रहा है, उसी के रीजन से आप अगर इसमें कुछ भी ऑब्जेक्ट अगर रखते हो, अभी मैंने ये रख दिया यहाँ पे, अगर मैं ऐसा कुछ एक बॉक्स बना दूँ, सारी चीज़ें फ्लैट होंगी, ये सारी चीज़ें, इसमें कोई डेप्थ नहीं दिख रहा होगा। ऐसा हर हर चीज़ यहाँ पे आपको अभी फ्लैट दिखेगा क्योंकि हर तरफ से सेम लाइट आ रहा है। तो Skylight होता ही यही है। इसको हम कभी सीन में हल्का सा इन्वायरमेंट देने के लिए सनलाइट वगैरह का हम ऐसा सीन में यूज करते हैं। यहाँ से वो ऑन है, अभी ऑफ अगर आप कर देते हो इसे, तो जैसे ही आप इसे ऑफ कर दोगे ये रेंडर आपका ब्लैकआउट हो जाएगा। इसे अगर ऑन करते हो then आपका ये लाइट आता है और हर तरफ से सिमिलर लाइट आता है, जिस कारण आपकी चीज़ें फ्लैट दिख रही हैं। यहाँ से मल्टीप्लायर है, जितना ज़्यादा आप चाहो बढ़ा सकते हो। अभी मैंने इतना कर दिया, और ज़्यादा बढ़ा दो, चीज़ें जलने लगेंगी। लेकिन हर तरफ अब जैसे पहले अभी इससे स्टार्टिंग के जितने भी हमने क्लासेस दिए हैं उसमें क्या हो रहा था, जिस जगह पे मैं लाइट प्लेस कर रहा था वहाँ पे वो उस जगह पे कम से कम थोड़ा तो ज़रूर वो हो रहा था कि हाँ उस जगह पे लाइट इनकी इंटेंसिटी ज़्यादा है एंड then follow up बन रहा है, दूर जाकर वो लाइट ख़त्म हो जाता था। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है Skylight में, Skylight आपको फ्लैट देता है, पूरे सीन में आपको एक जैसा लाइट दिखता है। उसके बाद आपको आता है use scene environment and sky colour. अभी इसमें हमने फ्लैट कलर दिया, वाइट कलर दिया है, तो इस कारण से आपको जो भी कलर्स हैं वो वैसे दिख रहे हैं। अगर आप चाहो यहाँ से थोड़ा सा ऐसा कुछ ब्लू कलर देना है या येलो कलर, अगर मैं चाहता हूँ कि नहीं यहाँ ऐसा कुछ येलो कलर दे दूँ थोड़ा, तो आप येलो कलर यूज कर सकते हो। जो भी आप चाहो ऐसा कुछ कलर देना, आप ऐसा कुछ कलर यूज कर सकते हो। अब देखो अब ब्लूइश हो गया। तो ऐसा कुछ यहाँ से आप जो भी चाहो कलर यूज कर सकते हो अपने सीन में। एंड यहाँ से आप मैप यूज कर सकते हो। जैसे ये चीज़ें मैंने लास्ट वीक के स्पॉटलाइट वगैरह के क्लासेस में भी बताया था मैप यूज करना, तो सेम यहाँ भी वही चीज़ है। आप यहाँ से अगर चाहो तो कोई भी मैप यूज कर सकते हो। बाकी की क्लास यहाँ आप आई आइकन से जाकर देख सकते हैं, जो आई आइकन है बटन है उससे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी ये मैप है, जैसे मार्बल है जो मैं यूज करता हूँ, कोई भी टेक्सचर आप यूज कर लो या खुद का आपका कोई प्रश्न बनाया हुआ टेक्सचर है तो वो भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। मैप में आप उसको भी यूज कर सकते हो। अभी मैं ये यूज किया हूँ। आप जैसे ही रेंडर करोगे तो आप देखोगे कि वो जो भी आपने पैटर्न अभी मार्बल का लिया वो मार्बल का यहाँ सबको दिख रहा है, पूरे प्लेन पे या यहाँ पे वो टेक्सचर दिखना चालू हो गया है। एंड आप इसका टाइलिंग अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे ज़्यादा नहीं रखना है, कम रखना है, जिस तरह के भी आपको टाइलिंग रखना है तो यहाँ पे आप लाने के बाद यहाँ पे उसको छोटा भी कर सकते हो, बड़ा भी कर सकते हो। जैसे अभी मैं 5 कर देता हूँ तो अब देखोगे टाइलिंग जो है उसका टेक्सचर्स छोटे छोटे हो गए, टाइलिंग बोलते हैं उसको, टेक्सचर्स छोटे छोटे हो गए। तो पहले इस पर पता नहीं चल रहा था, तो जैसे हमने छोटे छोटे कर दिए टेक्सचर्स को, then आपके इस बॉक्स पे भी दिखने लगा, यहाँ पे भी प्रॉपर दिखने लगा वो टेक्सचर, जैसा कि ये टेक्सचर है। तो इस तरह से आपको टेक्सचर भी यूज कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो यहाँ से। एंड अभी मैं फिलहाल इसे हटा देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ। तो इस तरह से मैप में आप टेक्सचर यूज कर सकते हो। अब मैप में यूज करने के बाद भी यहाँ से 100% यूज करना है, कम रखना है, जो करना है आप कर सकते हो। कलर दे सकते हो Skylight का। एंड यूज इन्वायरमेंट, अगर मैं इसे ऑन कर इस पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ Skylight यहाँ से ये इंटेंसिटी से हट जाएगा कलर, जो वाइट सिंपल कलर था। अब मैं इन्वायरमेंट कर दिया तो वो इन्वायरमेंट से लेगा जो भी लाइट लेना हो। अभी यहाँ पे क्या है कि इन्वायरमेंट में कुछ भी नहीं है, हमने HDRI भी यूज नहीं किया है इन्वायरमेंट के अंदर, या कोई भी दूसरा लाइट यहाँ पे प्लेस नहीं है, तो इसी कारण से अभी ये ब्लैक करके दिखा रहा है, पूरे सीन को इसने ब्लैक कर दिया। अगर हमारे इन्वायरमेंट में कोई और लाइट हो या कोई और सोर्स हो जहाँ से लाइट आ सके, तो ये यूज इन्वायरमेंट करने से वहाँ से ये सोर्स लेगा और then आपके इन्वायरमेंट में मैं भी इसको बताता हूँ कि कैसे ये सोर्स लेगा और डिटेल में। तो ये चीज़ है, यहाँ से आपको कोई और लाइट हो, HDRI अगर यूज कर रहे हो टेक्सचर आप अपने इन्वायरमेंट में स्काई के लिए, तो वहाँ से ये सोर्स लेता है। एंड इसके बाद आपको आता है यहाँ पे, अभी फिलहाल यही आप कर दो, मैं इसको भी बता रहा हूँ, लास्ट में भी इसको बताऊंगा कैसे। एंड इस रेंडर कास्ट शैडो है, यहाँ से आप शैडो वगैरह ऑन कर सकते हो। कास्ट शैडो जैसे ही आप ऑन करोगे then आपको डेप्थ इसमें आना चालू हो जाएगा, जो कि अभी फ्लैट आ रहा था। अब यहाँ पे अच्छा सा रेंडर देखना चालू हो गया। क्यों? क्योंकि हमने शैडो ऑन कर दिया। शैडो ऑन करने से क्या हुआ कि डेप्थ आ रहा है। अब यहाँ पे इसका शैडो बन रहा है, यहाँ पे इसका शैडो बन रहा है। तो जैसे ही शैडो इसमें अप्लाई हुआ, शैडो अप्लाई होने से क्या हुआ कि ये एक रियल, अभी क्या हो रहा था, जैसे ही मैंने क्या कास्ट शैडो नहीं, सिंपल ये हमने ऑन करके और Skylight यूज कर लिया जैसे ही, तो ये फ्लैट हो गया। क्यों? क्योंकि सिमिलर, एक तो सिमिलर लाइट आ रहा है सारे एंगल से, 360 सारे एंगल से, टॉप से, हर तरफ से इस सीन में क्या हो रहा है कि सेम लाइट आ रहा है। ऐसा नहीं हो रहा है कि लेफ्ट से 100% आ रहा है, पॉइंट जैसे 0.1 है, 1.0 है अगर लेफ्ट से, तो राइट से 0.5 है, इसका हाफ, ऐसा कुछ नहीं। अगर ऐसा होता तो इसमें ऑटोमेटिक डेप्थ आना चालू हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। तो इसीलिए, क्योंकि ये Skylight का पैरामीटर्स ही ऐसे होते हैं कि हर तरफ से सिमिलर लाइट, ये डोम लाइट बना देता है। पहले के मैक्स में ऐसा नहीं था, उसमें डोम लाइट हमें मैनुअली बनाना पड़ता था ये 360 में एक एक लाइट को कॉपी करके। बट आज के एडवांस में 2019 2020 की क्लासेस में मैक्स में ये डाल दिया गया है ऑटोमेटिक, ये अब आपको डोम बनाकर ऐसा देता है ये Skylight. तो ये चीज़ है। आप यहाँ से अगर आप कास्ट शैडो ऑन कर देते हो then आपका इसमें शैडो अप्लाई हो गया। तो ये इस तरह से आपका एक सिंपल, अगर आपने कुछ सिंपल मॉडल बनाया है, सिंपल कोई आप मॉडल बना रखे हो और उसको आपको बहुत सारा लाइटिंग नहीं करना है, तो इस तरह से सिंपल आप सिर्फ डोम लाइट अप्लाई करोगे, Skylight अप्लाई करोगे एंड वहाँ जैसे किसी प्लेन पे उस अपने मॉडल को रख के आप रेंडर कर सकते हो ताकि कहीं भेज सको, किसी को दिखा सको। जैसे अभी ये आपको जिस तरह से दिख रहा है, इसमें क्या होता है सारा डिटेल आपको दिख रहा है कि हाँ यहाँ कैसा है इस तरह से। तो ये एक सिंपल आपको रेंडर कास्ट शैडो ऑन करने पे, यहाँ से आप कास्ट शैडो में रेज पर सैंपल है ये आप कर सकते हो, रेज बायस है, ये आप अपना कम और ज़्यादा करके देख सकते हो कि कैसा हमें आपको जिस तरह का भी चाहिए। तो ये चीज़ आप अपना यहाँ से, जैसे अभी हमको एक सेकेंड, रेस पर सैंपल है ये अभी 20 है, कास्ट शैडो जैसे ही हमने यूज किया तो आप देखोगे कि थोड़ा रेंडर टाइमिंग भी अब बढ़ रहा है। मैंने कास्ट शैडो यूज नहीं किया था तो रेंडर छिट से जल्दी से हो रहा था, क्योंकि अब शैडो अप्लाई हो गया तो ये टाइम ले रहा है, थोड़ा सा टाइम भी ले रहा है रेंडर करने में। यहाँ से अब मैं सैंपल यहाँ 20 है, इसको मैं फिलहाल अभी 50 कर देता हूँ। Then आप देखो क्या होता है, मैं यहाँ से इसको रीजन सेलेक्ट करके रेंडर करूँगा ताकि जल्दी रेंडर भी हो और आपको समझ में भी आ जाए कि मैं करना क्या चाहता हूँ। तो इस तरह से मैंने रीजन बनाया एंड then render कर रहा हूँ। यहाँ से आपको रीजन दिया जाता है, आप रीजन सेलेक्ट करके उतने रीजन का ही रेंडर आप निकाल सकते हो। इस तरह से आप इनको एडिट करके रेज बायस है, ये सैंपल रेट है, इनको आप कम और ज़्यादा करके देख सकते हो कि क्या फ़र्क आ रहा है। थोड़ा बहुत का ही फ़र्क आएगा जो भी होगा। तो इस तरह से ये है, इनको आप यूज करोगे और देखोगे कि क्या फ़र्क आ रहा है। तो ये इतनी सारी टूल्स आपको दिए गए हैं। और यहाँ से आप रीजन है, एरिया टू रेंडर, ये इसमें रेंडर सेट फ्रेम में आपको कितने किस रीजन के, जैसे मैं ये रीजन सेलेक्ट ऐसे करने का, फुल फ्रेम है, सेलेक्टेड एरिया है, तो इसमें जिस एरिया को सेलेक्ट कर लोगे वो एरिया सीन में जितना सेलेक्ट करोगे उतना एरिया। तो ये चीज़ें आप यहाँ इसका भी यूज कर सकते हो। एंड तो देखोगे आप ऐसा कुछ यहाँ पे आपको फर्क आ रहा है।
ऐसा कुछ। तो ये है, ये चीज़ें हैं, आप एडिट करके आप देखोगे कि कितना, अभी मैं फिर से 20 कर देता हूँ। तो ये चीज़ें आप एडिट करके देखोगे, जैसा आपको आउटपुट आ रहा हो आप वैसा रेंडर निकालोगे। तो एंड अब हम चलते हैं इस पर यूज सीन इन्वायरमेंट। तो इस सीन इन्वायरमेंट में हमारा जो जैसा कि था अभी पूरा सीन ब्लैक आ रहा था। अब मैं एक HDRI use करते हैं हम यहाँ से इस पे जाकर एंड एक इस तरह से आप अगर मैं HDRI यहाँ से अगर मैं कोई HDRI use कर लेता हूँ एंड HDRI में आप यहाँ से मैप पे एंड आप कोई भी अभी फिलहाल आप मैप यूज कर सकते हो। यहाँ से मैं इस तरह का, यहाँ से इस तरह का मैं एक HDRI use कर रहा हूँ अभी। तो इस तरह से आप यहाँ अगर इन्वायरमेंट में ऐसा कुछ ये HDRI डाल देते हो एंड then आप देखोगे ऐसा कुछ ये रेंडर होकर आ रहा है। इसे अगर आप और अच्छे से देखना चाहते हो ऐसा कुछ, तो अब ये रेंडर में काफ़ी टाइम लेगा क्योंकि मैंने शैडो भी अप्लाई कर दिया है एंड पूरा एनवायरनमेंट मैंने HDRI use किया है इस सीन में, तो थोड़ा सा ये टाइम लेगा रेंडर होने में। अभी थोड़ा बहुत नॉइस आ रहा है, तो ये चीज़ें मैं बताऊंगा नेक्स्ट क्लास में कि कैसे लाइटिंग में आप नॉइस वगैरह हटाओगे, वो चीज़ें मैं भी क्लियर करूँगा। वो सेटिंग स्टैंडर्ड लाइटिंग की सेटिंग में कैसे क्या करना है। तो इस तरह से आप अपना लाइट, अगर इसी में जो अभी आप देख रहे हो कि मैंने इन्वायरमेंट यहाँ पे जो मैं बता रहा था आपको, अभी आप देख रहे हो ऐसा कुछ लाइट आ रहा है। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आप इसके अंदर लाइट के अंदर जो ये इन्वायरमेंट है ये तभी काम करेगा जब आप HDRI वगैरह यूज करोगे कुछ। अगर मैं यहाँ से ऑफ कर दूँ इसे लाइट को, तो ये देखोगे आप HDRI कुछ भी काम नहीं कर रहा है, कोई काम नहीं कर रहा है, जल्दी से बस ऐसा कुछ रेंडर हो गया। बट अब जैसे ही इसे ऑन करूँगा, क्योंकि स्टैंडर्ड लाइटिंग में ये Skylight पैरामीटर्स ये लाइट मैंने ऐड कर रखा है, इसीलिए ये HDRI इस तरह से अप्लाई करके आपको ऐसा कुछ आउटपुट दे रहा है। स्टैंडर्ड में आपको जब भी ऐसा कुछ आउटपुट चाहिए Skylight यूज करना है, then HDRI use करना है। अगर आप इन्वायरमेंट लाइटिंग HDRI वगैरह के थ्रू इन्वायरमेंट लाइटिंग देना चाहते हो then इस तरह से आपको लाइटिंग करना पड़ेगा। एंड डायरेक्ट सिंपल लाइट अगर यूज करना है तो स्काई कलर यूज कर लो, then ऐसा कुछ आ जाएगा। तो इस तरह से आप लाइटिंग करोगे, इस तरह से आपका Skylight का यूज होगा आपके सीन में। एंड क्लास अगर आज का सही लगा तो आप लाइक कर लीजिए इस वीडियो को एंड दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि बाकी लोग भी इस चीज़ को सीख पाएँ। ऐसा कुछ आपका ये रेंडर आएगा ये आपका। एंड थोड़ा बहुत आप नॉइस कंट्रोल कर लोगे तो बहुत सुंदर रेंडर आ जाता है इससे भी, Skylight से भी। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियोस भी आपको मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.
Like, share, subscribe and click bell icon button for more tutorials.